हेलो इस्टूडेंट्स वीडियो में हम 12 इंगलिस के 3 important question answer को पढ़ेंगे इस्टूडेंट यह जो 3 question है यह 12 इंगलिस के short story से लिए गए हैं और तीनों question आपके 3 अलग-अलग chapter से हैं ठीक है और बता दें कि यह जो questions हैं ठीक है 12 इंगलिस के paper में जो short story से questions आते हैं वो 10 number के पूशे आते हैं आपको 3 question दिये जाएंगे आपको 2 करना होगा जिसके लिए आपको 10 number मिलेगा इसलिए यह video बहुत ही ज़्यादा important है क्योंकि 10 number आपका clear हो सकता है दिखिए यह तीनों question मैंने तीन अलग-अलग chapter से लिए हैं first question है first chapter से जिसका नाम है the gold watch second question है second chapter से जिसका नाम है an astrologist day और third question है third chapter से जिसका नाम है the lost child ठीक है तो चलिए video को star करते हैं मैं आपको Hindi meaning के साथ step by step answer बताऊंगा तो video को last तक देखते रहें ठीक है और साथ साथ मैं आपके लिखते हुए भी चलूँगा तो first question क्या है जो कि है the gold watch से why did संकु not get any sleep for several days यानि कि संकु कुछ दिन क्यों नहीं सो सका ठीक है या संकु कुछ दिन नीद क्यों नहीं आई तो देखिए उसका एक कारण था सभी को पता कि संकु एक worker था ठीक है एक factory में काम करता था वो जो कई लोगों से रिण ले चुका था और कुछ सामान भी उधार वो ले चुका था ठीक है और उसलिए अपने boss की घड़ी चुराने की सोची ठीक है इसलिए वो कुछ दिन नहीं सो सका कि कैसे क्या करेंगे क्या होगा ठीक है तो चलिए इसका एंसर लिखते हैं तो देखिए इसनसर हम साथ सा लिखेंगे तो लिखिए संकु वाज ये ठीक है वाज ये लोग पेर वरकर वरकर इन ये फैक्टरी अब आगे लिखते हैं पहले पुरा लिख लेंगे उसके बाद में इसका हिंदी में बताऊंगा He was Under Debt Debt का मलब होता है ठीक है या करजा He thought He thought Of Stealing Steal का मलब होता है चुराना इसमें I-N-G लगा हुआ है ठीक है He thought Of stealing His boss His Boss Watch Watch From his office From his Office ठीक है But the fear But The Fear Of Wing Caught And Punished ठीक है वो अपने boss की चोने की घड़ी चुराना चाहता था लेकिन उसे डर था कि वा पकड़ा जाएगा और दंडित किया जाएगा अभी मैं हिंदी पर बताऊंगा थोड़ा सा ओर है So He Could Not Get Any Sleep Any Sleep For Several Days ठीक है मैं थोड़ा जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ आपको अच्छे से राइटिंग से लिखना है पेपर में ठीक है तो देखे क्या कहा गया है कि शंकू वाज यह लोग पेड वरकर इनी ए फैक्टरी यानी कि संकू एक फैक्टरी में कम बेतन पाने वाला मज़दूर था ठीक है जो कि कम बेतन पर काम करता था He was under debt, यानि कि वह कर्ज में था, ठीक है यहाँ पर under का मलब होता में, तो वह कर्ज में था, यानि कि कई लोगों से कर्जा वो ले चुका था, कुछ सामान भी उसने उधार लिये थे, He thought of stealing his boss, was from his office, उसने अपने बॉस के आफिस से अपने बॉस की घड़ी चुडाने की सोची कि उसकी अगर हम घड़ी चुडा लिते हैं, तो सारा कर्जा हमारा खतम हो जाएगा, but the fear of being caught and punished, लेकिन उसे पकड़े जाने का और दंडित होने का डर था, कि मैं पकड़ा जाओंगा और मुझे दंडित किया जाएगा, यानि कि सजा दी जाएगी, so he could not get any sleep for several days, इसलिए व हो हाटेगा नहीं, तो यही सब वो सोच रहा था, अब second question हम लोग देखते हैं, तो देखिए हमारा second question यहाँ पर आता है, देखिए यह है, second question है, what made the astrologer feel uncomfortable, यानि कि जो astrologer है, यह second chapter से है, and astrologer's day से, इस chapter से है, तो क्या कहा जा रहा है, कि जो 37 था, उसने आसहज महसूस क्यों क किया, ठीक है, what made the astrologer feel uncomfortable, यानि कि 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 बात ने जो 37 को uncomfortable, यानि कि आसहज महसूस हुआ, ठीक है, वो क्या था, तो देखिए, उससे आसहज महसूस क्यों हुआ, uncomfortable, वो परेसान क्यों हो गया, क्योंकि क्यों परेसान हो, मैं पहले बता देता हूँ, जो 37 ने आसहज महसूस क्या जब उसने गुरु नायक को देखा, गुरु नायक कौन था, जिसको उसने चाकु मार कर कुए में फैक दिया था, ठीक है, तो जिसे उसने चाकु मार कर कुए में फैक दिया, तो इसका एंसर आपको किस प्रकार से लिखना है, देखिए, जो 37 जो था, वो सब का वाविस्व एस्ट्रू लोजर फेल्ट फेल्ट जो है यह फील का सेकेंड फॉर्म है ठीक है अनकमफर्टेबल अनकमफर्टेबल ठीक है वैन ही सा गुरुनायक गुरु नायक हुम ही इस्टेबड इस्टेब एक मलभू या घॉकु मार देना ठीक है आद थीए एक धेना थो का फेक देना थीए ठीक है एक एक प्रूर आड प्री न दो दा बैल ठीक है तो इसका हंदी होगा अस्ट्रू लोजर फेल्ट अनकमफरटेबल जिसे उसने चाकू मार कर वे में फैक दिया ठीक है तभी वो uncomfortable feel करने लगा कि यह मुझे पकड़ लेगा और मुझे सजा देगा ठीक है लेकिन वो उसे पहचान नहीं सगा अगर आपने पूरी चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा अब आता है थार्ड कूश्चन जो कि है थार्ड चैप्टर से ठीक है यह यानि कि जब खो जाने पर बच्चे को क्या महसूस हुआ जब वो अपने मातापिता से बिछड गया तो उसे क्या महसूस हुआ तो देखिए इसका अंसर लिखते हैं और सिन जब कि झाल शान काने प्रस्टों है He cries for them. He runs here and there for his parents. For his parents. His eyes are filled with tears. Everything are tasteless. Everything are tasteless and charmless. For him without his parents. The question is that when the child loses his parents, when the child loses his parents, when the child cries for them, he cries for them. His eyes are filled with tears. Everything is tasteless and charmless for him without his parents. Everything is close to another. Everything is clear that everything is true. Everything is true. Everything does not mean to be猜ified of his parents. Everything is true. Everything is true. Without his parents. यानि कि क्या कहा गया था खो जाने के बाद बच्चे ने क्या फिल किया तो खो जाने के जब बच्चा अपने माता पिता को खो देता है वह अपने माता पिता के लिए इधर उधर भागता है वहाँ उनके लिए रोता है और उसकी आखें जो है वासू से भर गई और हर चीजें सभी चीजें उसके लिए हानी रहित और स्वाद रहित थी बिना माता पिता कि ठीके तो ये इसका हंदी होगा इस प्रकार से आपको इसका अंस्वर लिखना है इससे पहले भी मैंने आपको important question बता रहे हैं उनको भी आप जाकर देख सकते हैं तो कैसा लगा आपको ये वीडियो comment box में बताएं और इनमें से कितने question आपको पहले सही बता थे वो भी comment box में बताएं